Hello students, पिछले वीडियो में अपने Differential Under the Sign of Integrations देखा, आज अपने Integration Under the Sign of Integrations सीखेंगे, इस तरह के question एग्जाम में कम पूछे गए हैं आज तक, प्रीवीश को देखा जाये तो, लेगिन syllables में हैं, अपने तो पन्हों करना है, and in fact कुछ important results भी है इसमें, जो आज से पहले आपने नहीं किये हैं जिसे यह देखो integration 0 से infinite e की पवार माइनस x2 dx आज सक आपने जो मैथर सीखे हैं अगर उन मैथर से करा जाए तो इसका integration होता ही नहीं कर इसकते आपको अभी आपको यह करना है कि इसका integration जो है तो लिखते हैं शुरात करते हैं पर let i इसको मान लेते हैं 0 से infinite e की पवार माइनस x2 dx यह बहुत important integration है और थोड़ा सा इसकी steps आपको ध्यान लखने पढ़ेंगे कैसे ही steps लिए गया है to find the value of this integration आप पहले let कर लाओ x इसको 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 dx हो जाएगा इससे a times of dy limit x की जिएकर 0 रखने पर y की जिएकर 0 आएगा infinite रखने पर infinity आएगा e की पवार माइनस a square y square और dx से रख़ो a dy अब integrating जैंग मल्टिप्लाइग बोथ साइट्स multiply both sides by e की पवार माइनस a square ठीक है दुरों साइट e की पवार माइनस a square से integration कर लो तापको मिलेगा e की पवार माइनस a square into i will be equal to 0 से infinite जाएगा ये अंदर डालता हूँ e की पवार माइनस a square जो बिससे multiply होगा न तो base same है power add होगी e की पवार माइनस e square common प्या जाएगा प्यों जाएगा 1 plus y square dy अब integration another sign of integration उन्यूस करेंगे integrating both sides with respect to a integrating both sides with respect to a from a equals to 0 से a equals to infinite तक दोनों side integration कर दूँ ठीक है यहां पर integration होगा यहां पर integration होगा पैटा यह आई क्या था अपनी यह यह वाली टर्म थी इस तर्म में a ही नहीं तो यह i में actually i is independent of a है तो i constant treat होगा इसलिए बाहर लिग देता हूँ मैं 0 से infinite तक a की पावर माइनस a square d a equals to जे टर्म है अंदर 0 से infinite तक a की पावर माइनस a square 1 plus y square d y इसको 0 से infinite तक a के respect में integration कर दिया ओके नेक्स्ट यह तो टर्म वही है जो पनी ओरिजिनल टर्म थी जीरो से infinite यह की पावर माइनस a square dx बस x की जगे ए है तो कोई फरक नहीं पड़ता डैफिनिट इंटिकरेशन में अगर वेरीवल चेंज करके दिया जाए तो वही अब मैं यहां पर order of integration चेंज करता हूं यह वाला integration बाहर लेता हूं और यह वाला integration बाहर लेता हूं ऐसा आप कर सकते हूं वैसे तो उसको करने का method है जोगली unit में है आपके पास इसमें आप कर सकते हो कि a और y independent decision में डाकर के बाद दे रहा हूं आपको यह वाला integration बाहर लेता दगा दी नेक्स्ट जीरो से इन्फाइनाइट यहां पर साथ में एक टर्म ए भी चल रहा था जो मैंने स्किप कर दिया ठीक है अब ए स्क्वेर को गर आप टी मान लो ए स्क्वेर को गर आप टी मान लो तो इसका इंटीग्रेशन होगा 2a d a is equals to dt रिक है तो यह a और d a मिलकर dt हो जाएगा जाएगा लिमित कहो जाएगी लिमिट सेम ही रहेगी यह वह ही सॉब्स्टिशन उसकियाया है जो आपने 12th क्लास में किया है ओर्रड़ी हीव रुपर थी एक टी 1 प्लस y square dt upon 2 e2 upon अब इसका integration क्या होगा बढ़ा, 0 से infinite, 1 बाए 2 बाहर, e की पाउर माइनस t का, e की पाउर माइनस x का, e की पाउर माइनस x ही होगा, e के respect में हो रहा है y constant है, t का जो coefficient है वो divide कर तो, minus of 1 plus y square divide कर दिया, ठीक है, limits हो जाएगी, 0 से infinite, 0 से infinite अलग है, 1 बाए 2 तो पूरा constant है, पूरा भाऊर निकाल दिया मैंने, infinite रगों को तो e की पाउर माइनस infinite ही होता है 0, e की पाउर माइनस infinite का मतलब होता है, 1 अपॉन एक पाउर infinite यानि 1 अपॉन इन्पाउर यह होता है 0, और अपॉन में, minus 1 plus y square ही, यह चाहो तो बाहर निकाल सकते हो, इदर, constant मान पर, 0 upon this, minus e की पाउर 0, upon this, dy, यह तो 0 हो जाएगा, minus 1 plus, यह e की पाउर 0 में हो जाएगा, क्योंड यह बचेगा, यह हो जाएगा, i square is equals to 1 by 2, 0 c infinite of this dy, मैं सो लिखने होता हूं, i square is equals to 1 by 2, 0 c infinite, 1 upon 1 plus y square d1, है ना, बिता, अब 1 plus y square का integration तो आपन को पता है, 10 inverse y, 0 c infinite, i square will be equal to 10 inverse infinite, any pi by 2, 10 inverse 0 मतलब 0, i square के लिए लिए pi by 4, तो i के लिए हो गई, root pi by 2, हैंस true, simple है भीट है, बस starting के आपको एक दो steps घ्यान रखना है, इससे एक deduction भी है, 0 से infinite तक, a की पावर माइनस a x square, x की पावर 2 and dx रूट पाई अपन a की पावर n प्लस हाफ एंट्टू 1, 3, 5, यह होड़ता है, इस deduction का approval आपके book में दिया हुआ है, यह आप लोग करिएगा, यह थोड़ा important नहीं है, इसलिए मैं नहीं करवा रहा हूँ, चलिए, एक और example दिखते हैं आपन, एक्जामपल 2, यह आपको प्रूब बढ़ना है, नहीं, यह आपको दिया हुआ है, और आपको यह प्रूब करना है, यह आपको, यह दिया हुआ है आपको, और यह दोनों प्रूब करना है, तो चलिए, करते हैं मैटा, यह result है, मैं दोनों side integrate करता हूँ, integrating both sides, with respect to alpha from a to b, मतलब limits, alpha is supposed to a, alpha is supposed to b, तो यह हो जाएगा, a से b, यह अंदर लेक्टा काम हूँ, 0 से phi बाइ 2, dx upon 1 plus alpha cos x, d alpha, और यह जाएगा, 0 से a, cos inverse alpha upon square root of 1 minus alpha square, d alpha, इसमें तो t मानो, cos alpha को इसके derivative बटा है, तो मैं यह यह चलो कर देता हूँ, let cos inverse alpha is supposed to t, minus 1 upon square root of 1 minus alpha square, d alpha is supposed to dt, minus यह से डिका, तो यह आएगा, तो पहले RHS लिख रहा हूँ, हूँ है, limit will be change, 0 रखने पर cos inverse 0, cos inverse 0, नहीं, cos inverse, नहीं, यहाँ पर 0 से यह नहीं था, sorry, a से b था, a से b था, a रखने पर cos inverse यह आएगा, और b रखने पर cos inverse b यह आएगा, तो t की limits होगा, cos inverse से से cos inverse b, और यहोगे t upon minus का dt, ठीक है, और यहाँ पर integration का order change करता हूँ, मतलब यह ला integration अंदर, यह ला integration अंदर, और यह ला integration बाहर लिए जयता हूँ, तो यह हो जाएगा, 0 से πाई बाई बाई तो आजाएगा बाहर, यहाँ लिखना देना मुझे, 0 से πाई बाई बाई बाहर, और a से b, 1 upon 1 plus alpha cos x d alpha अंदर, और dx बाहर, dx यह ला integration बाहर ले लिए, और बाहर ला integration अंदर ले लिए, तो alpha के respect पर integration कैसा होगा बेटा, 1 plus alpha cos x, cos x constant होगा, alpha के respect होगा, तो इसको पूरे उत्यमानो dt होगा तुमारे cos x, तो इसका differential, integration करोगे ना बेटा, तो कुछ यह आएगा, मैं direct कर रहा हूँ, log of 1 plus alpha cos x आएगा, यह direct इसको x बाहर लिया, और x का जो coefficient, बदा alpha का जो coefficient cos x हो, divide मारे आएगा, ठीक है, और limit आजाएगी यहाँ पर a से b, ठीक है, is equals to minus का, t का integration होगा, t square by 2, cos inverse a से cos inverse b तर, limits रखते हैं, alpha की जगे b और alpha की जगे a, यह हो जाएगा, cos x पर common होगा, मैं यहाँ लिखा लता हूँ, इस से तो बाहर आ सकता है, dx के respect में integration, इस से बाहर नहीं आ सकता है, तो यह हो जाएगा, a से b, 1 upon cos x, और यह है, log of, log of, 1 plus b cos x, यह b रखोगे, alpha की जगे b की जगे रखोगे, 1 plus b cos x, minus 1 plus a cos x, log 1 plus a cos x, log a minus log b का फॉर्मुला, log a upon b होगा, मैं direct यह रिख देता हूँ, dx is equals to, यहाँ limit रखने पर, cos inverse b का स्वार, और cos inverse a का स्वार, minus होने के करण्ट, अपनों के order आगे पीछे कर देता हूँ, यह हो जाएगा, cos inverse a का स्वार, minus cos inverse b का स्वार, upon 2 को मैं आगे लिख देता हूँ, पहला वाला, प्रूव हो गया, यह करना था, cos x उपर आके, sec x बन जाएगा, यह काम करता हूँ, मैं cos x घटा के, यहाँ पर, sec x लेख देता हूँ, तो पहला वाला तो प्रूव हो गया बिटा, फर्दर आपको यह प्रूव करना था, कि sec x log 1 प्लस half, बॉसे स्पोस्टू, दिस होगा, तो, तो बिटा, अपन को यहाँ पर, इसको इसमें convert करना है, यह तो आगया result, यह रिजल्ट आगया, तो जहाँ से देखो, sec same है, log same है, b की जगे half है, और a की जगे 0 रख दो, तो 1 प्लस 0 cos x, 1 हो जाएगा पॉन मैं, तो यह काम करता हूँ, मैं a की जगे, let a equals to 0, and b equals to 1 by 2 माल लेता हूँ, तो क्या हो जाएगा, 0 से b sec x log of 1 plus half cos x upon 1 plus 0, यह बन यह होगा, equals to half 0 का square, 0, sorry, cos 0 का square, cos 0, cos 0 होता है, pi by 2, तो यह हो जाएगा, pi by 2 का square, minus cos 0, half होता है, पीटा, 5 by 3, pi square, ठीक है, तो यह term तो भी हो गई, जो आपन को चाहिए, और यहाँ पर आ जाएगा, pi square by 4, minus pi square by 9, 36 LC में लेलो, नोबर गया, 9 pi square minus 4 pi square, तो यह हो जाएगा, 5, 5 square upon 72, यह आपको प्रूव करना था, जो की आज़ चुका है, hence, दोनों श्रीष डिडियूस हो गए, यह भी, और यह भी, बस यह दो ही एक्जाम्पल्स थे हैं, यह चैप्टर आपके complete होता है, इस तरह questions हैं, आपके exercise में, आपको प्लीज पीजिएगा, और आउट को तुम मुझे पूछिएगा, objective questions भी कीजिएगा, आपके fourth unit complete होती हैं, यहाँ पर, आज इतना ही, यह भी हो गया, बीटा का में पूछिएगा, आज इतना ही बीटा, थेंक्यू, कर देंक्यूण।